नमस्कार। हर दिन अच्छा नहीं होता, हर दिन बुरा नहीं होता। अच्छाई और बुराई चलती रहती है। कोई दिन अच्छा बीतेगा, कोई दिन बुरा बीतेगा, किसी दिन परेशानी कम होगी, किसी दिन ज़्यादा होगी। यही ग्रहों की चाल है। अब अगर आपको पहले से पता चल जाए कि कौन सा दिन अच्छा है, कौन सा दिन बुरा है, तो आप थोड़े से सावधान हो सकते हैं और सावधानी रखेंगे तो बुरे वक्त से भी बच जाएंगे। ये वक्त ही है जो इंसान को बनाता है और ये वक्त ही है जो इंसान को गिराता है। सितंबर माह खत्म होने वाला है, लेकिन खत्म होने में अभी कुछ दिन बाकी हैं। खत्म होते होते दो ऐसी तारीखें आ रही हैं जो हमें थोड़ा परेशान कर सकती हैं, हमारी चिंता को बढ़ा सकती हैं, हमारी टेंशन को बढ़ा सकती हैं, हमारी उलझन बढ़ा सकती हैं, हमारी लड़ाई झगड़े करवा सकती हैं, हमारा आर्थिक नुकसान करवा सकती हैं, समाज में अपमानित भी करवा सकती हैं। इन दो तारीखों में अगर आप सावधान नहीं रहे तो कुछ भी हो सकता है। कुछ भी का मतलब कुछ भी। आप इन दो तारीखों में परेशान हो सकते हैं। क्यों हो सकते हैं? क्योंकि ध्यान से आप अपनी इस गोचर कुंडली को देखिए। सिंह राशि वाले लोग, चंद्रमा और शनि का मिलन हो रहा है। दो ऐसे ग्रह जो एक दूसरे के परम शत्रु हैं। शनि और चंद्र की युति सप्तम भाव में हो रही है और इस युति को ही शुभ नहीं माना गया है। चंद्रमा एक शुभ ग्रह है, शनि एक पापी ग्रह है। चंद्रमा सुपर फास्ट है, शनि जो है बिल्कुल पैसेंजर हैं, मतलब पैसेंजर ट्रेन की तरीके से चलते हैं धीमे धीमे। जब भी दो शत्रु ग्रह, चंद्रमा और शनि दोनों शत्रु ग्रह हैं, जब भी ये दोनों ग्रह आपस में एक साथ बैठते हैं तो विष दोष का निर्माण करते हैं और जब एक दूसरे के साथ होते हैं तो आपस में लड़ते हैं और लड़ लड़ कर एक दूसरे को पूरी हानि पहुंचाने की कोशिश करते हैं अपने अपने लेवल पर। तो सिंह राशि वाले जितने भी जातक या जातिका हैं तो उनके सप्तम भाव में ये शनि और चंद्र की स्थिति बन रही है। शनि वक्री भी है अभी यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा संभल कर चलना होगा। आप यहाँ पर ये भी देखिए, शनि जो है आपके छठे भाव के भी स्वामी हैं। आप एक बात और भी देखिए कि जब भी वक्री ग्रह होता है तो वो अपने एक घर पीछे का भी फल देता है। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो व्यवसाय अगर आप अकेले करते हैं, अगर आपका व्यवसाय अकेले है तो आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है।
अगर आपका व्यवसाय किसी पार्टनर के साथ है तो दिक्कत हो सकती है, दो पार्टनर के बीच में लड़ाई हो जाए, मतभेद हो जाए। अगर आप शादीशुदा नहीं हैं तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली। अगर आपकी शादी हो गई है तो आपकी पत्नी से लड़ाई झगड़ा हो सकता है, वाद विवाद हो सकता है, यानी कि प्यार में दिक्कत हो सकती है। सप्तम भाव परिवार का है, वैवाहिक जीवन का है, व्यवसाय का है। तो इन दो तारीखों में पति पत्नी के रिश्तों के बीच में तकलीफ हो सकती है, परेशानी हो सकती है, गलत फहमियां हो सकती है, मन मुटाव हो सकता है। किसी बात को लेकर गलत फहमी इतनी बढ़ जाए कि व्यक्ति लड़ झगड़ जाए। व्यवसायिक पार्टनर से भी आपका झगड़ा हो सकता है किसी बात को लेकर। आप जो भी बात करें, चाहे वो अपने जीवन साथी से करें या व्यवसायिक पार्टनर से करें, स्पष्ट करें, खुल कर करें, कुछ भी गोल मोल बातें ना करें, एक दूसरे से कुछ भी छिपाए नहीं। शनि यहाँ पर चंद्रमा के साथ मिलकर पति पत्नी के बीच में जो शारीरिक संबंध होते हैं उसमें भी कमी दे देता है, उसमें भी इंटरेस्ट को कम कर देता है। अब हो सकता है कि आपकी पत्नी, आपका पति आपसे रोमांटिक होना चाहे और आप ना होना चाहें, तो ये भी लड़ाई का एक कारण बन जाता है। कई बार आपके जो सेक्सुअल पार्ट्स हैं, जो प्रजनन अंग अंग हैं, प्राइवेट पार्ट्स हैं, इनमें कोई तकलीफ हो जाती है। शनि यहाँ पर चंद्रमा के साथ जब भी होगा तो पति पत्नी के बीच में कुछ ना कुछ खटपट चलती रहेगी और उस खटपट से घर में, गृहस्थी में भी कुछ ना कुछ होता रहेगा। शनि जब भी यहाँ पे चंद्रमा के साथ आते हैं तो आप अपने जीवन साथी को अपमानित कर सकते हैं, उनकी छोटी छोटी बातों पे कमियां निकाल सकते हैं, एक दूसरे के प्रति आरोप प्रत्यारोप लगा सकते हैं। शनि जब भी यहाँ पर आते हैं तो व्यवसाय बहुत अच्छा चलता है, चंद्रमा के साथ हैं तो आपकी बिजनेस में खूब अच्छी तरक्की होगी। अगर आप अकेले हैं तो आपका दिमाग व्यवसायिक होगा, आपके पार्टनर का हो सकता है दिमाग व्यवसायिक ना हो, आप कुछ और सोचिए, आपका पार्टनर कुछ और सोचे और दोनों की सोच मेल ना खाए और झगड़ा हो जाए। तो जुबान में चिड़चिड़ापन, लड़ाई झगड़ा, माता की सेहत खराब, माता से कुछ कष्ट होना, माता को कष्ट होना, आपको अपने ही लोगों का सपोर्ट ना मिलना, उनसे अनबन होना, मित्रों से अनबन होना, तो आपको इन दो तारीखों में ऐसे डिफिकल्ट समय का सामना करना पड़ सकता है। और अगर आपकी जन्म कुंडली में शनि की स्थिति खराब हुई तो आपको ये समस्या बहुत ज़्यादा हो सकती है। तो आप किसी बीमारी का शिकार भी हो सकते हैं। यहाँ पर बड़े दिनों से किसी से शादी की बात चल रही है, वो और दो दिन पीछे हो सकती है, अटक सकती है। तो इस बात को भी बहुत ध्यान में रखते हुए आपको आगे चलना है।
आपके साथ कुछ धोखे भी हो सकते हैं यहाँ पर। किसी धोखे में आप जल्द इतना फंस जाएं, जल्दबाजी में आपको सोचने समझने का मौका ना मिले। तो कुल मिलाकर 27 और 28 सितंबर को विष दोष बन रहा है, तो सभी सिंह राशि वालों को सावधान रहना होगा। अब ध्यान से इस कुंडली को फिर से देखिए, शनि की दृष्टि जो है लग्न पर जा रही है और लग्न यानी कि 5 नंबर यानी कि सूर्य, सूर्य से शनि की आपस में कोई अच्छी मित्रता नहीं है। तो यहाँ पर कुछ झगड़े वाद विवाद पिता से भी हो सकते हैं, माता से भी हो सकते हैं, सीनियर अधिकारियों से भी हो सकते हैं। हाँ, इस बात में कोई कमी नहीं आएगी कि आपके पास पैसे ना आए, पैसे आपके पास बेहिचक जितना चाहते हैं उतना आता रहेगा। तो इस विष दोष पे बेसिकली आपको सबसे ज़्यादा जो ध्यान देना है अपने रिश्तों पर। पति पत्नी का रिश्ता एक प्रेम का रिश्ता होता है, अगर ये बिगड़ता है तो पूरी गृहस्थी बिखर जाती है। तो इन दो दिनों में आप कोई ऐसी बात को मुंह से ना निकालें, ऐसी किसी बात पे गुस्सा ना करें जिससे कि वो बात आखिरी तरीके से फैल जाए। इस बात को विशेष ध्यान रखिएगा और सभी धीमे धीमे आप इन दो तारीखों में काम करें, तरक्की पाएँ। तरक्की अवश्य मिलेगी, लेकिन सावधानी के साथ में। अब शनि को अच्छा रखना है तो क्या उपाय कर सकते हैं? भगवान शंकर पर आप जल चढ़ाएं, आप भगवान शंकर पर दूध चढ़ाएं, इससे शनि और चंद्र दोनों मजबूत हो जाएंगे। भगवान श्री कृष्ण के दर्शन करें, इससे शनि मजबूत हो जाएंगे। तो आप बस भगवान को नमस्कार करें और अपने कामों में जुट जाएं और ये सोच ना रखें कि आपको किसी के साथ गलत करना है। ऑप्शन 10 मिलेंगे आपको, लेकिन चुनना वही है जो सही है, ईमानदारी का है। तो कोई भी बेईमानी का काम किया तो बहुत सारी दिक्कतें आ जाएंगी। तो कुल मिलाकर मैं यही कहूँगा, ये जो विष दोष है, यहाँ पर ईमानदारी भी बरतिए काम में और 2 दिन थोड़े संभल कर बिताइए ताकि आपके हाथों कोई अनहोनी ना हो जाए। अगर आप अपनी जन्म कुंडली बनवाना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर संपर्क करें, हम आपको बताएंगे कि आपकी जन्म कुंडली में सितारे कैसे बैठे हैं, क्या दिक्कत है, क्या नहीं दिक्कत है। उसी के आधार पर आप अपने जीवन में सही उपाय करके आगे बढ़ सकते हैं। अपनी जन्म कुंडली की जांच जरूर कराएं अगर जीवन में कुछ तरक्की पाना चाहते हैं तो। हरिओम, नमस्कार।